लोकसभा चुनाव में अब बस चंद महीनों का समय शेष रह गया है। सभी दल लगे हैं कि किसी भी तरह से संसद तक पहुंच जाएं और लोकसभा चुनाव के बाद भी कई राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव प्रस्तावित हैं। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए विपक्ष ने इंडी गठबंधन का गठन किया है, लेकिन लग ऐसा रहा है कि दिल्ली के सरकार और आपके मुखिया Kejriwal साहब के राजनीतिक स्वार्थ के कारण ये विपक्षी एकता ध्वस्त हो जाएगी। लोकसभा चुनाव से पहले तीन राज्यों में जहां Congress और BJP में सीधी टक्कर है, वहां और लोकसभा चुनाव के बाद में भी जिन राज्यों में Congress की BJP से सीधी टक्कर है, वहां Kejriwal साहब अपने राजनीतिक हितों को साधने और Congress के राजनीतिक हितों को पलीता लगाने पहुंच जाते हैं। लोकसभा चुनाव से पहले राजस्थान, मध्य प्रदेश हो या छत्तीसगढ़ हो या लोकसभा चुनाव के बाद हरियाणा राज्य के होने वाले संभावित विधानसभा चुनाव, Kejriwal हर जगह Congress की राजनीतिक जमीन को खराब करने में लगे हैं, जिसके बाद Congress का क्षेत्रीय नेतृत्व Kejriwal के खिलाफ पार्टी आला कमान के सामने तल्ख है। तो क्या लोकसभा चुनाव से पहले ही टूटेगा इंडी गठबंधन? क्या है खबर, बताते हैं आपको विस्तार से। दरअसल आम आदमी पार्टी 2024 का हरियाणा विधानसभा चुनाव अपने दम पर लड़ेगी। इस बात की जानकारी राज्य इकाई के उपाध्यक्ष अनुराग ढांडा ने दी है। उन्होंने कहा कि पार्टी का पूरा संगठनात्मक ढांचा तैयार है और जल्द ही अपनी ग्राम स्तरीय समितियों की भी घोषणा करेगी। हालांकि ढांडा ने कहा कि लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय विपक्षी गुट के सदस्यों के बीच सीट बंटवारे पर अभी तक कोई चर्चा नहीं हुई है। ये दूसरा मौका है जब पार्टी की ओर से इस तरह का दावा किया गया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि विधानसभा चुनाव के लिए कोई समझौता नहीं होगा, कोई गठबंधन नहीं होगा और आप सभी 90 सीटों पर अपने दम पर चुनाव लड़ेगी। लोकसभा चुनाव के लिए हम पार्टी आला कमान के आदेश का पालन करेंगे। आप नेता से वरिष्ठ Congress नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा की हालिया टिप्पणी के बारे में पूछा गया था कि उनकी पार्टी अपने दम पर लोकसभा और विधानसभा दोनों चुनाव जीतने में सक्षम है। उन्होंने ये भी कहा था कि Congress अगले साल के आम चुनाव में हरियाणा की सभी 10 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री ने दावा किया था कि आपका राज्य में कोई जनाधार नहीं है। 2024 के लोकसभा चुनाव में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी से एकजुट होकर मुकाबला करने के लिए कई विपक्षी दलों ने इंडी गठबंधन का गठन किया है। वहीं आप भी इस गठबंधन का हिस्सा है। आपने पलटवार करते हुए कहा कि जब भूपेंद्र हुड्डा कहते हैं कि Congress सक्षम है और पूछते हैं कि आप किस आधार पर सीटें मांग रहे हैं, तो उन्हें याद रखना चाहिए कि पिता पुत्र की जोड़ी भूपेंद्र हुड्डा और उनके बेटे दीपेंद्र हुड्डा सोनीपत और रोहतक लोकसभा दोनों सीटें हार गए थे 2019 के चुनाव में। अब वो किस आधार पर इन सीटों का दावा कर रहे हैं? उन्होंने कहा कि सीटों का बंटवारा हो या नहीं, ये उन्हें तय नहीं करना है। अब देखना है कि Congress आपके कारण गठबंधन का हिस्सा रहती है या नहीं, लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे लोकसभा चुनाव से पहले ही ये गठबंधन टूटकर बिखर सकता है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।